नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical success planner में। तो आ चुके हैं दोस्तों एक और जॉब नोटिफिकेशन को लेके जो कि निकल के आई है AIESL की तरफ से। यहाँ से टेक्नीशियन के पदों पर बहुत ही अच्छी खासी रिक्रूटमेंट निकल के आई है। तो जितने भी आईटीआई पास स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। तो आइए वीडियो शुरू करने से पहले जो भी बच्चे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। तो आइए दोस्तों चलते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो ये जैसा कि देख पा रहे होंगे ये इसका ऑफिशियल साइट है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है। ये शॉर्ट नोटिस और फुल नोटिफिकेशन यहाँ से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो आइए हम लोग चलते हैं पहले इसके शॉर्ट नोटिफिकेशन पर। ए आई इंजीनियरिंग, ये इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन है जैसे आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर जो वैकेंसी है corrigendum the advertisement for aircraft technician 2024। यहाँ पर नीचे हम लोग डिटेल में बात करेंगे, देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए टेक्नीशियन के लिए जो ट्रेड मांगा गया है उसमें आपके पास fitter, sheet metal, carpenter, obsolete welder, ये सारे ट्रेड मांगे गए हैं। इसमें आपके पास आईटीआई होना ज़रूरी है जो कि एनसीवीटी से अप्रूव होना चाहिए, या आपके पास बीएससी जो कि फिजिक्स और diploma mechanical, electrical, electronics engineering और बीए बीटेक अगर आपके पास है तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। साथ ही साथ दो साल का एक्सपीरियंस जो कि रिलेटेड ट्रेड, जिस ट्रेड से आपके पास आईटीआई मांगा गया है या फिर जिस ट्रेड से आपके पास डिप्लोमा मांगा गया है। यहाँ पर जो डिप्लोमा वाले हैं उनके लिए हालांकि कोई एक्सपीरियंस की बात नहीं की गई है, लेकिन जो आईटीआई पास स्टूडेंट है वो आप देख पा रहे होंगे कि उनके लिए एक्सपीरियंस जो है ये इसका फुल नोटिफिकेशन जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, और ये इसका रेफरेंस नंबर। ये जो नोटिफिकेशन है ये सात दो दो हज़ार चौबीस को पब्लिश की गई है। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, क्या जॉब है और कहाँ करना है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मेंशन किया गया है। Allies invited application for Indian national plural of requirement as on तेईस फरवरी दो हज़ार चौबीस for the post of aircraft technician northern region Delhi in different trades from the open market on fixed terms employment base. तो नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, ये आप देख पा रहे होंगे डिटेल एलिजिबिलिटी एंड एक्सपीरियंस एक दो दो हज़ार चौबीस for the post of aircraft technician and different trade. तो एयरक्राफ्ट जो टेक्नीशियन मेंटेनेंस के लिए है वो यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आपके पास A M E diploma certificate in aircraft maintenance engineering दो या तीन in mechanical stream for industrial approve by D G C A under rule एक सौ तैंतीस बी विथ साठ परसेंट मार्क इक्विवेलेंट ग्रेड पचपन परसेंट और इक्विवेलेंट ग्रेड पर S C S T O B C candidate. तो यहाँ पर परसेंटेज मांगा गया है। इसके अलावा अगर आपके पास डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग तीन साल का जो कि mechanical according engineering for equivalent requirement by central state government with के साथ अगर साठ परसेंट मार्क के बाद अगर आपके पास पास आउट है या फिर पचपन परसेंट मार्क के लिए S C S T O B C इन बच्चों के पास है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, बात कर लेते हैं एयरक्राफ्ट जो टेक्नीशियन है, एयरक्राफ्ट जो टेक्नीशियन है एविनिकल इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रियल रेडियो के लिए तो A M D diploma certificate in aircraft maintenance engineering zero two या जीरो थ्री यानी दो साल या तीन साल का एवाइड स्ट्रीम फॉर इंडस्ट्रियल। यहाँ भी आपके पास सेम चीज़ जो ऊपर मांगा गया है वही मांगा गया है आपके पास। इसके अलावा अगर आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। आइए हम लोग नीचे स्क्रॉल करते हैं, बात कर लेते हैं आईटीआई पास स्टूडेंट के लिए, जो कि यहाँ पर बहुत ही अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी निकाली गई है। तो आईटीआई पास स्टूडेंट के लिए जो technician fitter, sheet metal, carpenter, upholstery welder के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर देख रहे हैं, I T I in consider trade, यानी जो ट्रेड मांगा गया है उसमें आपके पास आईटीआई होना चाहिए, चाहे वो सेंट्रल का हो, स्टेट का हो, गवर्नमेंट और एनसीवीटी, कहीं से भी आपके पास आईटीआई है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। साथ ही साथ दो साल का जो कि रिलेटेड ट्रेड, जो कि इंडस्ट्रियल जिस ट्रेड में आपके पास मांगा गया है उस ट्रेड में आपके पास एनसीवीटी से एक्सपीरियंस मांगा गया है, या एक साल का experience in aviational include for experience prior to NCVT. नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, बात कर लेते हैं technician x ray and NDT के लिए। तो यहाँ पर आपका बीएससी जो कि फिजिक्स या diploma in mechanical electrical electronic engineering या बीए बीटेक मैकेनिकल इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में अगर आपके पास है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। बात कर लेते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी की, तो टोटल सौ सीटें देख पा रहे हो निकल के आई हैं, जिसमें बी वन के लिए सड़सठ सीटें हैं और बी टू के लिए तेईस सीटें हैं। तो बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है। बात कर लेते हैं एनक्लेरिस्ट ट्रेड के लिए, तो एफ एस एम में पाँच सीटें हैं, एन डी टी एक्सरे के लिए दो सीटें हैं, वेल्डर के लिए एक है और कारपेंटर के लिए दो सीटें हैं। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है ये देख पा रहे होंगे कि selection will be through the process of skill test, trade test and technical assessment on personal interview. तो यहाँ पर आपके पास कोई भी इंटर कोई भी जो है कि एग्ज़ाम नहीं होने वाला है। आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा, ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा और technical असेसमेंट और पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा। इसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो इस फॉर्म के लिए अगर एलिजिबल हैं तो इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। बहुत ही शानदार जॉब रहने वाली है। बात कर लेते हैं यहाँ पर एज की, तो एक दो दो हज़ार चौबीस से जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए पैंतीस साल, ओ बी सी के लिए अड़तीस साल और एस सी एस टी के लिए चालीस साल का एज रिलैक्सेशन, जो एज का रिलैक्सेशन है वो रखा गया है। Duration of contract, fixed term contract जो है वो पाँच साल का है और फिर इसे आगे बढ़ाया जा सकता है। इसमें जो आपका सैलरी रहने वाला है वो देख पा रहे होंगे अट्ठाईस हज़ार per month. The time of joining as per approve salary structure of AIESL। तो सैलरी भी काफ़ी अच्छी रहने वाली है, अट्ठाईस हज़ार सैलरी रहने वाली है आपकी। अप्लाई कैसे करना है इसे आप देख लेंगे, ये आप देख पा रहे होंगे अप्लाई करने का लिंक। इस लिंक पर जाकर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो फॉर्म फीस रखा गया है वो देख पा रहे होंगे एक हज़ार रुपये फॉर्म फीस है।
फॉर्म का जो फीस है वो इस नाम पे आपको आरटीजीएस करना है, देख पा रहे होंगे। आप इसे चाहे तो स्क्रीनशॉट करके भी रख सकते हैं। तो बहुत ही शानदार जॉब रहने वाली है। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। वीडियो कैसा लगा है इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए नोटिफिकेशन के साथ। तब तक जय हिंद।